Hey guys, welcome back to Learn with Excellence. आज हम सिविल इंजीनियरिंग के डिग्री के construction management सब्जेक्ट का एक बहुत important topic that is critical path method, जिसमें हमें सब फ्लोट्स फाइंड करने होते हैं, वो कवर करेंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट सम है और हर एग्जाम में ये ट्वेल्व मार्क्स के मुंबई यूनिवर्सिटी और कोई भी यूनिवर्सिटी हो उसमें पूछता है। ठीक है, तो यहाँ पे सबसे पहले हम क्वेश्चन देख लेते हैं कि हमें क्या पूछा है। यहाँ पे हमें क्या है, draw an activity on arrow network and find the critical path all the floats. ठीक है, ये हमको खाली हिंट है कि ये हमको ये फ्लोट का सम है। ठीक है, इसको क्रिटिकल पाथ मेथड से करना है और ये फ्लोट्स हमें निकालना है। फ्लोट्स में हमें यहाँ पे चार फ्लोट्स निकालने होते हैं, that is total float, free float, independent float और इंटरमीडिएट फ्लोट। ठीक है, ये हमें चार फ्लोट्स निकालने होते हैं। और लास्ट में हमें पूछा है that is find your project duration, जो हमें क्रिटिकल पाथ से हम प्रोजेक्ट ड्यूरेशन निकाल सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे हमें पहले एक यहाँ पे टेबल दिया है जिसका हमें फाइंड करना है, हमें एक्टिविटी दिया है, उसके प्रेडिसेसर्स दिए हैं और ड्यूरेशन दिया है। तो सबसे पहला जो हमारा काम है, हम यहाँ पे नेटवर्क बना लेते हैं। तो अभी हम देखते हैं हम इसका ए ओ ए नेटवर्क कैसे बनाना है। तो अभी सबसे पहले हमें यहाँ पे जो एक्टिविटीज़ दी है, सबसे पहले एक्टिविटी आप देख सकते हैं हमारी एक्टिविटी क्या है, ए बी और सी, इनके प्रेडिसेसर्स कुछ भी नहीं है। तो पहले हम ए बी और सी बना देंगे। ठीक है, ए बी और सी और इनके प्रेडिसेसर्स कुछ भी नहीं है, तो ए हम यहाँ लिख देते हैं, बी और सी, ये तीन है, इनके प्रेडिसेसर्स कुछ भी नहीं है ना, कुछ भी नहीं है उनके प्रेडिसेसर्स। फिर उसके बाद जो है डी से ए निकल रहा है, है ना, और आप देखोगे तो ई जो है, ठीक है, उसका भी प्रेडिसेसर्स क्या है, ए ही है। तो मतलब ए से दो एक्टिविटी निकल रही है, डी और ई, है ना। तो ए से हमें दो एक्टिविटी निकालना है, डी और ई। तो हम यहाँ पे एरो बना लेते हैं, ए से जो है दो एक्टिविटी निकलने वाली है, that is D, और यहाँ पे हम ई निकाल लेते हैं। ओके, फिर उसके बाद जो आता है वो है एफ। एफ का प्रीडिसेसर क्या है, बी, है ना। तो एफ एक्टिविटी जो है वो बी से निकलेगी, एफ एक्टिविटी जो है वो बी से निकलेगी। ये हमारी एफ एक्टिविटी हो गई जो हमें कहाँ से निकालनी है, बी से, तो हमने इसे निकाल दिया। फिर उसके बाद जो है सी प्रेडिसेसर, सी से जो एक्टिविटी निकल रही है that is जी। सी से क्या निकल रही है एक्टिविटी, जी। तो सी से एक्टिविटी कौन सी निकलने वाली है, जी। तो हम यहाँ पे इसको बना लेते हैं कि सी से जो एक्टिविटी निकल रही है वो क्या है, जी। अभी यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, एच से हमें डी निकालना है। ठीक है, तो यहाँ पे जो है एच एक्टिविटी कहाँ से निकल रही है, डी से निकल रही है। ओके, अब यहाँ पे आता है ट्विस्ट जो है के के एक्टिविटी जो है उसके प्रेडिसेसर्स, मतलब वो तीन जगह से निकल रही है, सी ई एफ, ठीक है, सी से भी निकल रही है, ई और एफ से भी निकल रही है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, ई और एफ से बना लेते हैं के को, ठीक है। ई और एफ जो बाजू बाजू में है वहाँ से हम के निकाल सकते हैं। ओके, के तो हमने ई और एफ से निकाल लिया, लेकिन बची बात सी की। अभी सी से तो हमने ऑलरेडी यहाँ पे हमारा जो नेटवर्क है वो क्लोज हो गया था, है ना, और अभी मुझे इसको के से कनेक्ट करना है। तो आप सही बोल रहे हैं, आप सही सोच रहे हो कि हमें यहाँ पे क्या प्रोवाइड करना पड़ेगा, एक डमी प्रोवाइड करना पड़ेगा। तो हम यहाँ पे एक डॉटेड लाइन से हम इसको एक डमी दे देते हैं। ओके, डमी हमें एक्टिविटी यहाँ पे दे देंगे, ये हमारा डमी हो गया, ठीक है। कोशिश कीजिएगा आप ये जो ए ओ ए नेटवर्क है, ये क्वेश्चन में थोड़ा जो नेटवर्क है वो बड़ा बनाइए, क्योंकि हमें बहुत सारी चीज़ें लिखनी होती है इसमें, ठीक है। तो जितना नेटवर्क बड़ा होगा उतना अच्छा है, ठीक है। आप ज़्यादा स्पेस दे के डायग्राम को बनाइएगा। तो यहाँ पे अभी जो है तो सी जो है ई और एफ से के निकल चुका है, एल से हमें क्या निकालना है, जो है एच है उसका प्रेसिडेंट, ठीक है। तो एच से हमें क्या निकालना है, एल निकालना है, एच से एल निकालना है, और फिर जो जी है, जी से क्या निकल रहा है, एम निकल रहा है, है ना। तो जी से हमें क्या निकालना है, एम निकालना है। तो हमने यहाँ पे निकाल दिया कि जी से हमने क्या निकाल दिया, एम। अभी ये सब जो है नेटवर्क्स को हमको क्लोज करना पड़ेगा, तो हम नेटवर्क्स को यहाँ पे क्लोज कर देते हैं। अब नेटवर्क को कैसा क्लोज करेंगे, यहाँ पे क्लोजिंग नेटवर्क दे दीजिए आप, और ये तीनों को यहाँ पे ला के कनेक्ट कर दीजिए। तो ये हमारा जो था ए ओ ए नेटवर्क बन गया है, ठीक है। अब ये नेटवर्क तो बन गया है, अभी इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं जो हमको करना है। तो सबसे पहला जितने भी तुम्हारे यहाँ पे जो ऐसे सर्कल्स हैं, यहाँ पे आप कोई अलग पेन से या कलर से आप उसको डैश कर दीजिएगा, जितने भी सर्कल्स हैं, ठीक है। ठीक है, डैश करके हमको यहाँ पे दो स्लैश डालना है, ठीक है, क्योंकि हमें यहाँ पे फॉरवर्ड रीडिंग लिखना है और बैकवर्ड रीडिंग लिखना है। ये दो यहाँ पे हम यहाँ पे ऐसा स्लैश डालते हैं, ठीक है। तो सबसे पहला जो है हम अपनी यहाँ पे फॉरवर्ड रीडिंग लिखेंगे। अब फॉरवर्ड रीडिंग कैसे लिखना है वो आप देख लीजिए, ठीक है। आपको सबका ड्यूरेशन पता होना चाहिए। सबसे पहले यहाँ पे सबका ड्यूरेशन दिया है ना, ए का ड्यूरेशन देख सकते हैं आप कितना है, सेवन है, है ना। तो ए का ड्यूरेशन उसके नीचे लिख लीजिए आप, ए का ड्यूरेशन कितना है, सेवन है, है ना। वैसे ही बी का ड्यूरेशन कितना है, सिक्स है। सी का ड्यूरेशन कितना है, फाइव है। ऐसी सबके हमको ड्यूरेशन यहाँ पे लिख देना है। डी का जो है नाइन है, तो हमने यहाँ पे सबके ड्यूरेशन जो है वो यहाँ पे लिख दी है, ठीक है। अभी हमको यहाँ पे कैलकुलेशन में, ठीक है, जो फॉरवर्ड है और बैकवर्ड कैलकुलेशन वो करना है इसमें। तो पहले हम यहाँ पे फॉरवर्ड कैलकुलेशन कर लेते हैं। तो सबसे पहले फॉरवर्ड कैलकुलेशन में आपको क्या करना है, सबसे पहला आप जब एक्टिविटी स्टार्ट होती है, ठीक है, जब एक्टिविटी स्टार्ट होती है तो तुम्हारा जो ड्यूरेशन है वहाँ पे स्टार्टिंग पे तो कोई ड्यूरेशन नहीं होगा, तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, ज़ीरो, ठीक है, स्टार्टिंग। अभी सबसे पहले जो हम स्टार्टिंग का जो है, और जब हम फॉरवर्ड जाएंगे ना तो फॉरवर्ड में हमेशा हम मैक्सिमम वैल्यूज़ लेंगे। आप ये याद रख लीजिए, जो भी जब भी आप फॉरवर्ड जाएंगे ना, फॉरवर्ड की तरफ जाएंगे ना, तो हमेशा मैक्सिमम वैल्यू लेना है। और जब हम बैकवर्ड आएंगे, जब हम रिटर्न आएंगे तो हमको क्या वैल्यू लेना है वहाँ पे, मिनिमम वैल्यूज़ लेना है, ठीक है। फॉरवर्ड में हमको मैक्सिमम वैल्यूज़ लेना और रिटर्न आने के टाइम मिनिमम वैल्यूज़ लेना है, इतना ध्यान। अभी हम फॉरवर्ड जा रहे हैं, फॉरवर्ड जा रहे हैं मतलब क्या, जितने भी हम एक्टिविटी है सबको यहाँ पे जितने भी ड्यूरेशन है सब प्लस करेंगे। तो यहाँ पे ये पहला था ज़ीरो, तो यहाँ पे ज़ीरो प्लस सेवन, तो यहाँ लिखेंगे ज़ीरो प्लस सेवन कितना होता है, सेवन, तो हमने यहाँ पे लिख दिया सेवन। अब सेवन प्लस नाइन है ना, ये जो डी जा रहा है ना यहाँ पे ऊपर की तरफ, तो सेवन यहाँ पे था, सेवन प्लस नाइन कितना हो जाता है, सिक्सटीन, तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, सिक्सटीन। तो sixteen plus eight, sixteen plus eight कितना होता है, ट्वेंटी फोर, तो यहाँ पे हम ट्वेंटी फोर लिखेंगे। और ट्वेंटी फोर प्लस थ्री, अभी यहाँ पे हम लिख नहीं सकते क्योंकि यहाँ पे तीन ड्यूरेशन है, है ना, यहाँ पे एल से भी जा रहा है ड्यूरेशन, यहाँ पे के से भी जा रहा है और यहाँ पे हम एम से भी निकालेंगे। तो हमको यहाँ पे फॉरवर्ड की तरफ जा रहे हैं तो हमको मैक्सिमम निकालना है, तो ये तीनों में से जो मैक्सिमम होगा वो हम यहाँ पे लिखेंगे। तो अभी हम फिलहाल इसको होल्ड पे रख देते हैं। ये ट्वेंटी, यहाँ पे अभी हमको ट्वेंटी सेवन आया था, लेकिन हम देखेंगे कि बा, बाकी के दो कितने आते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पे साइड में लिख देता हूँ कि पहले वाले का ट्वेंटी सेवन आया था, मैक्सिमम हमको तीनों का लेना है, है ना। अभी हम सेकंड पार्ट ट्रेस करते हैं। तो सेकंड पार्ट के लिए यहाँ पे देखिए आप ए ए से यहाँ पे सेवन तो है, यहाँ पे अभी सेवन प्लस थ्री है ना, सेवन प्लस थ्री कितना होता है यहाँ पे, टेन होता है, है ना। लेकिन यहाँ पे ये वाले नोड पे जो है एफ से भी आ रही है रीडिंग और ई से भी आ रही है ना, तो हमको पहले दोनों का देखना पड़ेगा और मैक्सिमम वैल्यू लिखना पड़ेगा। तो सेवन प्लस थ्री टेन होता है, है ना, तो सेवन प्लस थ्री जो हो गया वो टेन हो जाएगा, है ना। और दूसरा जो है सेवन सॉरी जो बी से आ रहा है that is six plus three, है ना, बी से क्या आ रहा है सिक्स प्लस सेवन आ रहा है ना, बी से क्या आ रहा है सिक्स और यहाँ पे सेवन आ रहा है ना, बी से six plus seven, six plus seven कितना होता है थर्टीन। और मैंने आपको क्या बताया था कि हमें हमेशा फॉरवर्ड की तरफ मैक्सिमम वैल्यूज लेना है, तो हम यहाँ पे ये नोड पे क्या लिखेंगे, इसका थर्टीन लिख देंगे, क्योंकि सिक्स प्लस सेवन होता है थर्टीन और सेवन प्लस थ्री होता है टेन, तो टेन हम नहीं लेंगे, हम क्या लेंगे थर्टीन लेंगे फॉरवर्ड की तरफ जाने के टाइम। ओके, तो आपको इतना समझ गया। फिर उसके बाद जो है नेक्स्ट हम आगे बढ़ेंगे, थर्टीन जो है यहाँ पे आ गया है, तो थर्टीन प्लस फाइव होता है एटीन, एटीन, लेकिन यहाँ से जो था ट्वेंटी सेवन था। अब हम लास्ट का भी ट्रेस कर लेते हैं, यहाँ पे सब लिख देते हैं।
तो यहाँ पे सबसे पहला जो है सिक्स, सिक्स तो यहाँ पे सिक्स ही आएगा, सिक्स प्लस सेवन जो हमने यहाँ पे लिख दिया है, इसका हो गया पूरा कैलकुलेशन। अभी नीचे वाले जो लास्ट पाथ है उसका कैलकुलेशन करते हैं, तो zero plus five is five, तो हमें यहाँ पे लिखना है फाइव, यहाँ पे आएगा फाइव, ठीक है। फाइव प्लस फोर कितना होता है नाइन, तो यहाँ पे आएगा नाइन नाइन, है ना, फाइव। और यहाँ पे भी देखो फाइव प्लस फाइव टेन ही होने वाला, तो मैक्सिमम थर्टीन है जो हमने ऑलरेडी लिख चुका है वहाँ पे, ठीक है। और अभी यहाँ पे जो नाइन प्लस सिक्स होता है फिफ्टीन, तो यहाँ पे फिफ्टीन आ रहा है, है ना, लास्ट पाथ में। तो और यहाँ पे जो था इसका जो था हम कैलकुलेशन किए थे थर्टीन प्लस फाइव एटीन, तो यहाँ पे फिफ्टीन, यहाँ पे एटीन और यहाँ पे ट्वेंटी सेवन। तो यहाँ पे जो मैक्सिमम है वो वैल्यू आती है जो फर्स्ट पाथ की थी ट्वेंटी सेवन, तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे ट्वेंटी सेवन वैल्यू यहाँ पे लिख देंगे। ओके, तो हमारा ये ट्वेंटी सेवन वैल्यू वैल्यू हो गई है। अभी हमारा जो फॉरवर्ड रीडिंग था हमने सब लिख दिया है, सबका आप एक बार चेक कर लीजिए, सबका हमने फॉरवर्ड रीडिंग लिख दिया। अभी हमें बैकवर्ड रीडिंग्स लिखना है, तो बैकवर्ड रीडिंग में हमें क्या करेंगे, सबसे पहला जो यहाँ पे ट्वेंटी सेवन है वो same as it is copy करेंगे। बैकवर्ड रीडिंग के टाइम पे हमें यहाँ पे जो है माइनस करना है, उल्टा आ रहे तो हमको माइनस करना है, ठीक है। और मिनिमम वैल्यूज लिखना होती है, हम इतना ध्यान रखिए। तो ट्वेंटी सेवन ट्वेंटी सेवन में से थ्री गया, ट्वेंटी सेवन माइनस थ्री ना, ड्यूरेशन क्या है यहाँ पे थ्री, तो एल पे जो है वो क्या आएगा ट्वेंटी फोर आएगा, twenty seven minus three is twenty four. फिर ट्वेंटी फोर माइनस एट वो कितना हो जाएगा सिक्सटीन, तो यहाँ पे लिखेंगे सिक्सटीन। अब सिक्सटीन माइनस नाइन यहाँ पे है ना, और यहाँ पे ये पाथ भी है, तो दोनों में जो मिनिमम आएगी वो वैल्यू हमको लिखनी है, है ना, इधर। तो पहले हम यहाँ पे कर देते हैं, तो यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो sixteen minus nine, sixteen minus nine कितनी होती है हमारी वैल्यू, that is seven, है ना। सिक्सटीन माइनस नाइन कितना होता है सेवन। और ये पाथ से देखते हैं twenty seven minus five, twenty seven five minus five कितना होता है ट्वेंटी टू, तो यहाँ पे ट्वेंटी टू, ट्वेंटी टू में से थ्री गया, ट्वेंटी टू में से थ्री गया जो ये पाथ में, तो हमें नाइनटीन बचता है। लेकिन हमें नाइनटीन और सेवन, क्योंकि हम रिटर्न आ रहे हैं तो हमें मिनिमम वैल्यू लेना है, तो हम यहाँ पे क्या वैल्यू लेंगे, सेवन वैल्यू लेंगे। ओके, तो ये हमने यहाँ पे वैल्यू क्या ले लिया सेवन। वैसे ही हमें यहाँ पे भी देखना है, यहाँ पे ट्वेंटी टू था तो ट्वेंटी टू में से सेवन जाता है तो हमें यहाँ पे वैल्यू लिखेंगे, तो ट्वेंटी टू में सेवन गया तो फिफ्टीन बचता है, तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे फिफ्टीन लिखेंगे। ओके, फिर वैसे ही हम नीचे भी जो है इसकी भी वैल्यूज़ लिख देंगे। यहाँ पे जो बैकवर्ड रीडिंग से ट्वेंटी सेवन में से सिक्स गया तो कितना बचता है ट्वेंटी वन, तो यहाँ पे आएगा ट्वेंटी वन। तो ट्वेंटी वन में से फोर गया तो हमें क्या बचता है सेवनटीन, तो यहाँ पे क्या वैल्यू आएगी बैकवर्ड रीडिंग में सेवनटीन, है ना। तो हमने यहाँ पे दोनों भी सबकी जो रीडिंग, और यहाँ पे जो लास्ट रीडिंग है, ठीक है, जब रिटर्न आएंगे तो जो मिनिमम है सेवन माइनस सेवन जीरो, अब जीरो से मिनिमम तो कुछ हो नहीं सकता, तो यहाँ पे हमने क्या वैल्यू लिखना है ज़ीरो लिखना है, ठीक है। तो यहाँ पे जो हमने स्टार्ट किया था वो ज़ीरो से ज़ीरो ख़त्म, और यहाँ पे जो एंड ड्यूरेशन है ट्वेंटी सेवन ट्वेंटी सेवन वो यहाँ पे एंड हो गया, ठीक है। तो अभी ये हमने अपना नेटवर्क भी बना दिया है और हमने अपनी जो मैक्सिमम और मिनिमम रीडिंग है बैकवर्ड फॉरवर्ड में लिख चुकी है, ठीक है। अब आगे हम सम देखते हैं जो अपना मेन है यहाँ पे।
जो सम है तो हमको यहाँ पे वो देखते हैं। सबसे पहली जो कैलकुलेशन है ये E S T, ठीक है। अभी हमने यहाँ पे एक टेबल तो बना दिया, आप टेबल देख सकते हैं, हमारे पास अपना नेटवर्क भी है, हमने अपना टेबल भी बना लिया है। तो पहले हम एक एक करके यहाँ पे कैलकुलेशन देखते रहेंगे। सबसे पहले हमने यहाँ पे एक्टिविटी लिख लिया है, ड्यूरेशन लिख दिया है, E S T, E F T, L S T, L F T, total float, free float, independent float, intermediate float, ये इतना टेबल में हमको आना चाहिए। तो सबसे पहले हम ये चार चीज़ देखेंगे, ठीक है। ये कैसा करना है, सबसे पहली चीज़ जो है E S T, E F T, L S T और LFT है ना, ये चीज़ है। सबसे पहला जो आपको लिखना है इसमें, तो हमने यहाँ पे एक्टिविटी और ड्यूरेशन तो लिख दिया। सबसे पहली जो चीज़ है हमें यहाँ पे EST हम लिखेंगे, ये फर्स्ट रहेगा, और LFT लिखेंगे, LFT जो रहेगा वो सेकंड रहेगा, ठीक है। अब कैसा लिखना है, तो अगर EFT निकालना है, मैंने यहाँ पे फॉर्मूलेज है आपके लिए यहाँ पे लिख दिया है मैंने फॉर्मूलेज, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। सब फॉर्मूलेज जो है, अगर आपको EFT निकालना है, ठीक है, तो वो हो जाएगा E S T plus duration. L S T निकालना है तो L F T minus duration और Total float, सबके मैंने यहाँ पे फॉर्मूले लिख दिए हैं। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि EST और LFT कैसा निकालेंगे, है ना। तो EST और LFT आपको ये जो नेटवर्क है इसी से मिल जाएगा। आपको क्या करना है, EST में आपको जो आपका ये है प्रोजेक्ट है उसका जो स्टार्टिंग पॉइंट है, समझो ए नेटवर्क है ना, ए एक्टिविटी ए है, एक्टिविटी ए का जो स्टार्टिंग पॉइंट है और एंडिंग पॉइंट वो देखना है। मतलब ये स्टार्ट कहाँ से हो रहा है, स्टार्ट ये ज़ीरो से हो रहा है, और ए का जो एंडिंग है वो कहाँ है वो देखना है आपको। एंड कहाँ पे हो रहा है, ये सेवन पे हो रहा है ना। तो EST जो है आपका स्टार्टिंग है, EST आप ध्यान रखिएगा आपका स्टार्टिंग में है, और जो LFT है वो आपका एंड हो जाएगा। तो हम वही लिखेंगे। तो सबसे पहले ए का हम लिखते हैं, ए के लिए स्टार्टिंग जो है वो ज़ीरो से हो रहा है और एंड कहाँ पे हो रहा है, सेवन से, है ना। तो ये हो जाएगा ज़ीरो और ये हो जाएगा सेवन, ओके। फिर आप ये आपको मैं बी का भी बता देता हूँ। बी जो है, बी का आप एरो देख सकते हैं, बी का जो स्टार्टिंग है जो है वो ज़ीरो है और एंडिंग क्या हो रहा है, फिफ्टीन पे हो रहा है ना। तो ज़ीरो और फिफ्टीन। सी के लिए भी ऐसी, सी के लिए भी स्टार्टिंग पे ज़ीरो है और एंडिंग पे सेवनटीन है ना, तो ज़ीरो और यहाँ पे आएगा सेवनटीन। वैसी डी के लिए भी आप देख सकते हो, डी का डी का जो स्टार्टिंग है वो सेवन है, ये डी एक्टिविटी डी का स्टार्टिंग क्या है सेवन है और एंडिंग कितना है सिक्सटीन है, तो ये हो जाएगा सेवन और एंडिंग कितना हो जाएगा सिक्सटीन। अब आगे सब आपको ऐसे ही करना है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ आगे का कैलकुलेशन जो मैंने कर चुका है ऑलरेडी वो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, ओके। तो हमने हमारा ये जो था दो रीडिंग हमने यहाँ पे लिख दिया, क्या है EST और LFT लिख दिया, ठीक है। अब EFT और LST निकालना है, ये बीच के जो है ये दो चीज़ निकालना है, तो इसके लिए हमको ये फॉर्मूलेस देखना है, ठीक है। ये पूरा अभी फॉर्मूलेस पे आ जाएगा। तो EFT निकालना है, सबसे पहले हम EFT पे ध्यान देते हैं। तो फॉर्मूला क्या है, E S T plus duration, मतलब आपको ये जो EST दिख रहा है ना, इसमें ड्यूरेशन को खाली ऐड करते रहना है, ठीक है। तो E S T plus duration, तो हम यहाँ पे लिख देते हैं E S T plus duration ना, बस इसको ऐड करते रहिए। तो seven plus zero is seven, six plus zero is six, five plus zero is five, nine plus seven is sixteen. E F T का कैलकुलेशन आपको समझ गया होगा। फिर नेक्स्ट है जो है वो है LST, ठीक है। अब सिर्फ LST पे ध्यान दीजिए, LST भी ईजी है। जो हमने LFT निकाला था है ना, LFT, उसमें से ड्यूरेशन माइनस करनी है। जो EFT था उसमें हमको ड्यूरेशन प्लस करनी थी EST में, ये ये और ये प्लस करना था। और अगर अब हमको LST निकालना है तो LST का फॉर्मूला है L F T minus duration, तो मैं वही यहाँ पे करता हूँ। तो पहले आपको बता देता हूँ यहाँ पे करके L F T minus duration ना, तो LFT जो है सेवन है, seven minus duration, seven minus seven कितना होता है, जीरो होता है। तो हमें पहली रीडिंग क्या आ जाएगी, zero. Fifteen minus six, fifteen minus six कितना होता है, नाइन, तो यहाँ पे आएगा हमको नाइन, ठीक है। फिर ऐसी seventeen minus five is twelve, तो यहाँ पे लिखेंगे हम ट्वेल्व, ठीक है। तो हमने यहाँ अपने जो है स्टार्टिंग के चार जो कैलकुलेशन है वो कर लिए। अभी आती है total float, free float, independent float और इंटरमीडिएट फ्लोट। Total float और Free Float करना है, ठीक है। Total float के लिए जो हमारा फॉर्मूला बहुत ही सिंपल है, सबसे पहले हम वो देख लेते हैं फॉर्मूला क्या है। Total float का जो फॉर्मूला है L F T minus E F T. L F T ये जो वाला जो कॉलम है उसमें से E F T, total F है ना, तो एफ वाले दोनों जो है उसको माइनस कर देना है। तो L F T minus E F T, seven minus seven कितना होता है यहाँ पे, जीरो। फिफ्टीन माइनस सिक्स क्या होता है, नाइन। सेवनटीन माइनस फाइव कितना होता है, ट्वेल्व। हमने यहाँ पे Total float निकाल लिया है। अब इसके आगे का Free Float, इंटरमीडिएट, ये तीन कॉलम करने से पहले हम यहाँ पे दो चीज़ निकालनी है, स्लैक एट एंड और स्लैक एट स्टार्ट, ये निकालनी है हमको, ठीक है। स्लैक एट एंड और स्लैक एट स्टार्ट हमें ये निकालनी है। तो एकदम सिंपल है, हमें यहाँ पे हमारी एक्टिविटी है, सबसे पहले हम यहाँ पे, ठीक है, स्लैक एट हेड, सबके हेड के ऊपर कितना स्लैक है और टेल पे कितना स्लैक है पहले हम वो देख लेते हैं। अभी स्लैक का डेफिनेशन तो आपको बता दूंगा मैं कि स्लैक क्या होता है। Slack is the difference between the latest allowable event time and the earliest event time. Slack दो टाइप के होते हैं, एक होता है पॉजिटिव स्लैक और एक होता है नेगेटिव स्लैक। पॉजिटिव स्लैक का मतलब क्या है, ठीक है, पॉजिटिव स्लैक का इंडिकेशन है कि जो हमारा शेड्यूल से हम आगे काम करते हैं तो हमारा जो स्लैक है वो पॉजिटिव होता है, और शेड्यूल के हम पीछे काम करेंगे तो हम हमारा जो है नेगेटिव स्लैक होगा। लेकिन आपको यहाँ पे करना क्या है, समझो आप एक्टिविटी ए का देख रहे हैं, है ना, तो ए का अगर हेड पे लेना है तो ये हेड होता है, ए का हेड ये है, है ना, ए का हेड, तो यहाँ पे खाली दोनों को माइनस करना है, डिफरेंस का निकालना है। स्लैक का मतलब डिफरेंस होता है, तो सेवन माइनस सेवन कितना होगा, जीरो, ठीक है।
और टेल पे कितना होगा ए के, zero minus zero is zero. वैसे ही बी, बी आप एक्टिविटी देखें तो fifteen minus six, fifteen minus six कितना होता है, नाइन होता है। तो यहाँ पे बी के जो हेड पे है, हेड हेड मतलब ये ये पॉइंट है, ये बी का टेल है, ये बी का हेड है, एरो जहाँ पे बनता है वो हेड होता है, तो वो वहाँ पे कितना आएगा, सिक्सटी नाइन हो जाएगा। वैसे ही सी का, सी के लिए भी हम ऐसे ही करेंगे, सेवनटीन माइनस फाइव जो है आ, वो होता है ट्वेल्व, और उसके जो स्टार्टिंग टेल पे है वहाँ पे ज़ीरो आएगा। वैसे ही हम सबका यहाँ पे लिख दिया है मैंने, जो स्लैक एट हेड और स्लैक एट टेल मैंने यहाँ पे लिख दिया है। ओके, स्लैक एट हेड और स्लैक एट सबका यहाँ पे ऐसे ही यहाँ पे आपको कैलकुलेट करना है। हेड पे खाली डिफरेंस करके आपको वहाँ पे लिखना है, हेड का डिफरेंस और टेल का डिफरेंस आपको लिख देना है। ठीक है, अभी जब आपको नेक्स्ट निकालना है, क्या निकालना है यहाँ पे, Free Float निकालना है। Free Float, तो Free Float का मैंने यहाँ पे फॉर्मूला लिखा है, आप पहले वो फॉर्मूला पढ़ लीजिए। Total float minus head slack, है ना, माइनस क्या करना है, हेड स्लैक। तो Total float हमने हमारे पास है और हेड स्लैक भी हमारे पास है, है ना। तो Total float आप देख लीजिए और सबके हेड स्लैक देख लीजिए आप, ठीक है। Total float, Total float तो जीरो माइनस जीरो, तो हमको माइनस करना है ना, यहाँ पे Free Float निकालना है, total float minus head slack. तो हेड स्लैक की जो रीडिंग है, ये जो हेड स्लैक उसको माइनस किया, total float minus head slack, तो zero minus zero is zero, nine minus nine वापिस होता है ज़ीरो, ट्वेल्व माइनस ट्वेल्व वापिस होता है zero, zero minus zero zero, twelve minus nine जो होता है वो थ्री होता है, है ना। तो हमने यहाँ पे सबके फ्री फ्लोट्स निकाल दिए। अब आपको लास्ट के दो कैलकुलेशन देखना है। लास्ट के दो कैलकुलेशन बहुत ईजी है। इंडिपेंडेंट फ्लोट का फॉर्मूला क्या है, जो हमने Free Float निकाला है उसमें से टेल स्लैक जो हमने बाजू में लिखा है, टेल स्लैक को माइनस कर दीजिए आप। तो जो हमारा इंडिपेंडेंट फ्लोट है F F minus tail slack, tail slack आपके पास है यहाँ पे आप देख सकते हैं सबका टेल स्लैक। तो एफ एफ का जो कॉलम है उसमें हम टेल स्लैक को क्या करेंगे, माइनस करते आएंगे। तो टेल स्लैक आप देख लीजिए अभी एफ एफ, तो zero minus zero is zero, zero minus zero zero, zero minus zero, तो है ना, यहाँ पे हमने इतनी वैल्यूज यहाँ पे लिख दी है, समझ गए आप इतना, ठीक है। तो ये हमारा जो था इंडिपेंडेंट फ्लोट हमने यहाँ पे सबका निकाल दिया। ओके, फिर उसके बाद आता है हमारा इंटरमीडिएट फ्लोट। इंटरमीडिएट फ्लोट का फॉर्मूला है total float minus free float. Total float में से Free Float को हटाना है, तो total float minus free float आपके एकदम सामने है, अभी आपको ये फॉर्मूले इसकी जरूरत नहीं पड़ेगी। Total float minus free float करना है, तो T F minus F, zero minus zero is zero, nine minus zero is nine, twelve minus zero is twelve, तो हमने यहाँ पे टेबल बना दिया है ना। अभी हमने यहाँ पे टेबल तो बना दिया है, ठीक है। अभी आपको यहाँ पे क्या करना है, आपको यहाँ पे क्रिटिकल पाथ निकालनी है। क्रिटिकल पाथ निकालने के लिए आपको करना क्या है, आपको लास्ट का जो है जि, जिसमें सब सब Total float, जितने भी फ्लोट ज़ीरो है वो देखना है, ठीक है। ज़ीरो वाले जो है आपको उसको हाईलाइट करना है, जितने में इसमें ज़ीरो आया है, जो चारों रीडिंग ज़ीरो आती है उसको हाईलाइट कर दीजिए आप। तो हम देखेंगे हमारा जो रीडिंग ज़ीरो किस में आया है। सबसे पहले जो एक्टिविटी है जिसमें ज़ीरो आया वो ए है, तो ए हम यहाँ पे लिखेंगे। फिर उसके बाद जो एक्टिविटी है वो डी है जिसमें ज़ीरो आया है चारों फ्लोट्स, तो वो लिखेंगे। फिर जो है एच वो लिखेंगे, और जो एल है वो लिखेंगे। तो ये जो है हमारा क्रिटिकल पाथ हो जाएगा, ठीक है। जो क्रिटिकल पाथ जो है हम यहाँ पे लिख देंगे, ओके। तो क्रिटिकल पाथ जो है हम पहले यहाँ पे ट्रेस कर लेते हैं उसको। हमारे जो नेटवर्क है उसमें A D H L, A से हमको डी जाना है है ना, ए से डी, डी से एच, एच से एल। तो ये जो है हमारा क्रिटिकल पाथ हो जाएगा। और जब ये पाथ हमने फॉलो किया था तो हमारा जो ड्यूरेशन था वो कितना था, सत्ताईस। तो हमारा जो प्रोजेक्ट का ड्यूरेशन है वो कितना हो जाएगा, सत्ताईस डेज हो जाएगा, ठीक है। और हमारा जो क्रिटिकल पाथ है हमने वो लिख दिया है ए डी एच एल। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, क्रिटिकल पाथ हो जाएगा। तो हमने यहाँ पे सब फ्लोट्स निकाल दिए, क्रिटिकल पाथ निकाल दिया, और हमारा जो प्रोजेक्ट ड्यूरेशन है वो भी हमने यहाँ पे निकाल दिया कि हमारा जो प्रोजेक्ट ड्यूरेशन है वो कितना आ गया है फाइनली, सत्ताईस डेज, ठीक है। तो यहाँ तक ये हमारा सम है। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स तक, ताकि वो भी ये वीडियो को समझ सके, ठीक है, और ये वीडियो को देखकर कुछ सीख सके। और हमारे हम आगे ऐसे ही आपको इंटरेस्टिंग इंजीनियरिंग के वीडियोस लाते रहेंगे, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और देखने के लिए thank you so much.